उसकर कहा जाने वाला एकेडमी अवार्ट्स एक ऐसा फिल्म पुरसकार समारो है जो सिर्फ विजेताओं नहीं बलकि कई वजहों से चर्चा में रहता है थपर मारने वाला इंसिडेंट हो या फिर सेलफी ओसकर अवार्ट में कई अतरंकी चीज़े लोगों का ध्यान खीचती है 96 अकेडमी अवार्ट्स में भी कुछ ऐसा ही हुआ ओसकर 2024 में डबलु डबलु ए के रेसलर और अबनेता जौन सिना ने सभी का धियान अपनी ओर खीच लिए औसकर अवार्ट में मंच पर जौन सिना फिल्म पीके के आमिर खान की तरफ बिना कपड़ों में नज़र आए उसमारों का सबसे बड़ा हाइलाइट रहा दरसल जौन सिना ने 2014 में ओसकर में कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए अवार्ट प्रेजन करने मिनिमल कपड़ों में पहुँचके मंच पर आने से पहले जिमी की मेल ने एक पुराना इतिहास याद दिया जब अवार्ट प्रेजन करने के बीच एक न्यूड आदमी मंच पर दोड़ने लगता है जिमी ओडियन से कहते हैं कि क्या उन्हें लगता है कि आज कोई ऐसा सक्स आएगा वो सभी को पहली ही आगाह कर देते हैं कि कोई बिना कप्रों के अवार्ट प्रेजन करने आने वाला है जॉन सिना बिना कप्रों के मंच पर आने से डखते हैं वो मंच के पीछे से जिमी को आवाज लगाते हैं वो कहते हैं कि वो न्यूड होकर नहीं जा सकते जो जॉन सीमा मानते हैं और खुद को बेस्ट कॉस्ट्यूम वाले लिफाफे से प्राइवेट पार्ट को धग कर और विनर की अनॉंसमेंट करने मंच पर पहुंच जाते हैं जॉन सीमा को इस तरह देख सभी लोग हक्के बक्के रह जाते हैं और हसने लगते हैं अखिर में जॉन सीमा को एक परदे से ढग दिया गया उनका ये वीडियो जम कर सोशल मीडिया पर अब जो करा दो